Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आजकल पड़ रखी हैं गर्मियों की छुट्टियां, तो हम दीदी के घर आ रखे हैं। तो बच्चों ने डिमांड की कि बाहर से कुछ चटपटा मंगाओ, तो मैंने सोचा क्यों ना घर पे ही हम कुछ चटपटा बना लें। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं कि गोलगप्पे तो सबके ही फेवरेट होते हैं, तो मैंने सोचा हम गोलगप्पे ही बनाते हैं। तो चलो अब बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे सूजी ले ली है, उसको मैंने हल्का सा भिगाने के लिए छोड़ दिया था। अब इसका हमने डो तैयार कर लिया है। अब इसको हम ढक के रख देंगे रेस्ट करने के लिए। तब तक हम पानी बनाने की तैयारी करते हैं। और यहाँ पे सबसे पहले हम जीरा भून लेंगे। जीरे से बहुत ज़्यादा टेस्ट आ जाता है पानी में। तो ये जीरा देखिए चटकने लग गया है, तो जीरा हमारा भुन चुका है। अब इसको हम पीस लेंगे। तो गरम गरम पीसेंगे तो फ्रेंड्स ये अच्छे से पिस जाएगा। तो जीरा पाउडर अच्छे से पिस चुका है। अब हम पानी बनाने की तैयारी करते हैं। तो सबसे पहले हम जलजीरा पाउडर ले लेंगे और यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले रखा है। अब इसमें हम दो चम्मच जलजीरा पाउडर डाल देंगे और इसमें हम फिर पानी ऐड कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक डाल दिया है और आधा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसको खट्टा करने के लिए डाल देंगे इसमें नींबू। तो यहाँ पर मैंने छन्नी ले रखी, नहीं तो बीज इसमें गिर जाएगा। अब डाल देंगे इसमें हम बूंदी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पानी हमारा बन चुका है। अब दूसरी साइड चलते हैं। यहाँ पर मैंने तो डो को हमने यहाँ पे रेस्ट करने के लिए रखा था। अब इसकी हम बड़ी सी लोई लेके एक रोटी के आकार का बेल देंगे। तो फ्रेंड्स, इसे हम जितना पतला बेलेंगे उतना ही हमारे गोलगप्पे अच्छे से फूलेंगे और क्रंची भी बनेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने कितनी बड़ी इससे रोटी बेल ली है। तो हमने इसी तरह इसको इतने बड़े आकार का बेल दिया है और ये देखिए कितने पतला बेल रखा है। अब इसे हम इस कप की सहायता से कट कर लेंगे। आपके पास गिलास हो, कटोरी हो, तो मैं यहाँ पर कप का यूज़ कर रही हूँ। इससे परफेक्ट साइज निकलेगा और एक ही साइज के गोलगप्पे बनेंगे हमारे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे एक बार में ही कितने गोलगप्पे बन के निकल गए हैं। अब एक्स्ट्रा आटे को हम निकाल देंगे।
अब इनको हम एक एक करके एक प्लेट में रखते जाएंगे। अब इधर चढ़ा दी हमने कढ़ाई। अब इसमें डाल देंगे तेल। तेल को भी हमने अच्छे से गर्म होने देना है। फिर इसको चेक करेंगे तो ये देखिए तेल हमारा परफेक्ट गर्म हो चुका है। अब एक एक पूरी करके हम इसे तलते जाएंगे। जैसे पूरी डालेंगे वैसे हमने इसको दबाना है, जैसे हमारी पूरी अच्छे से फूल जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी पूरी कितने अच्छे से फूल रही हैं। तो एक साइड से अच्छे से पक चुकी हैं। अब इनको हम एक एक करके पलटा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा कलर आ रखा है इनका। हमारी पूरी बिल्कुल अच्छे से सिक चुकी है। अब दूसरे साइड भी इसको हम अच्छे से ब्राउन होने देंगे, तभी ये क्रिस्पी बनेगी। तो फ्रेंड्स, हमारी pani puri बनके रेडी है। एकदम परफेक्ट कलर आ गया इनका, जैसे बाजार की पूरी का होता है। अब इनको हम निकाल देंगे। तो सारी पूरियाँ मैंने इसी तरह बना ली है। आपको अपनी पूरी दिखाते हैं। ये देखिए इतनी सारी पूरी बनके रेडी है हमारी। अब मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है। ये देखिए कितनी आसानी से टूट रही है। अब इसमें हम पानी भरते हैं और ये देखिए हमारे गोलगप्पे रेडी हैं। मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो please friend like and subscribe ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ।